तो हेलो गाइस वेलकम बैक तो मैं चैनल दियारी गैमिक इंग तो आज हम करेंगे 10th क्लास का रिफ्रेक्शन ओफ राइट का पहला पार्ट शुरू करने से पहले प्लीज आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और परकाश दा अपवर्तन में टॉपेक एनों आपा रिफ्रेक्शन ओफ लाइट भी कहन देयां रिफ्रेक्शन दा मतलब बैंडिंग ओफ लाइट बैंडिंग कदो हुन दिया है जदों परकाश एक माध्यम तो दूसरे माध्यम बिच जानदा है ता एहे अपने रस्ते तों विचलत हो जानदा है परकाश दे इस वर्तारे उनों असी परकाश दा अपवर्तन कहन दे हां जी में असी कह सकते हैं कि परकाश एजड़ा सिद्धी रेखा वेच चल दा है आप पहला विकार चुके हैं ते जे चमकिली सतन और टकरा जानदा है ता उसे माध्यम वेच पास आजनदा है इसनों सी परकाश दा परावर्तन कहन दे हां पर जेकर एहे एक माध्यम तो दूसरे माध्यम वेच चला जनदा है ता एहे अपने रस्ते तो मुड जनदा है उसनों सी परकाश दा अपवर्तन कहन दे हां ए ओधों हुंदा है जदो परकाश एक संगने माध दिम तो विरले माध्यां बिच जनांदा है जां विरले माध्यां तो संगने माध्या सबचांसादा जैर दोंना दी संगंता दा जे दिफ्रेंट्स होवे दो माध्याम दहें ताँ परकाश अपने रस्ते तो यह विल जन्द수록 और कारण भी परकाश दी जड़ी चाल है उँ माद्यम विच वदल जन्दी है इसलिए और शॉटकट रस्ता अपनाँ दी कोशिश करदा हुंदा इसलिए परकाश जड़ा अपनी सिद्धी रेखातों हुंदा ना हुआ पहले केसा से लिए कि जदौन परकाश विरला मद्यम जाने के ठ्यमा हवा ले सकते हैं तो संगरी माद्यम जान की पाणि जहां कांच ले सकते हैं ओदी विच जानदा है तां की हुन दै प्रकाश दी किरन हवा विचों सिद्धी आ रही है जे असी बिच माद्यम ना वदलिये तां हो इस डॉर्टर लाइन दे नाल नाल सिद्धी निकल जानदी पर एहे असी कभी लंब लेले है जड़ा की 90 डिग्र दे सर्फेस दे नाल जो दो प्रकाश दी किरन हवा तो जनकी विरले माद्यम तो संगने वल आना शुरू कर दिये ताहें इस सता ते आके अभी लंब दे वालनू चुक जान्या है एह अपना अभी लंब है प्रकाश दी किरन ने इस तरफ जाना सी परहो एददर नू शिफ हो गी है ता अभी लंब दे वालनों शिफ्ट हो जान दी है इस तो उल्ट माद्यम जी आप ले लिए कि यह पां संगने माद्यम तो परकाश दी किरन आ रही है ता उसने इस तरह ही नंग जाना से जड़े डॉटर लाइन आपा शू हो रही है पर जोदों यहीं विरले माद्य में चैन्टर किती है अहां अभी लंब है जी सुन आसी नॉर्मल जान अब बेडी गरी दा कौन भी कहने है ता एहे इस तरफ जान्दी जान्दी थोड़ा ओदर हो शिफ्ट हो गी है जाने कि अभी लंब तो पराँ शिफ्ट हो गी है एहे एंगल ओफ इंसिडेंस जाने कि आप तन कौन एंगल ओफ रिफ्रेक्षण अपवर्थ तन कौन इन्नो याद करना तरीका डर संगने माध्यमनू इंगलिस्च कहनदेने डैंसर विरले माध्यमनू इंगलिस्च कहनदेने रेयर है य तो मतलब अभी ज़दों परकाष्टी किरन डैंसर तों डी तो आर आपा तर तो रेरर मेडियम जाने कि संगने माध्यम तो विरले माध्यम विच जानदी है ता हो अवे हो जनदी है जाने कि परां हो जनदी किस्तो परां अभिलांब तो परांवल चली जानदी है जे असी एक दो माध्यम लईए ते ओधे विच जड़ी आपाती किरेन है ओहो अभिल अमदे बिल्कुल समानंतर ही आवे जाने कि उन्ना विच एंगल आई जड़ा हैगा जीरो डिगरी होवे ता उहो बिल्कुल नी मुड़ेगे क्योंकि एंगल आर वी जीरो डिगरी होवेगा पर काश किसे भी तरफ नहीं मुड़ेगा हुन असी कुदारन लेंदे आगे कांच दी स्लैब दी स्लैब इक आयताकार कांच दा पीस होंदाएगा असी उन्नों क्योंकि काच्च दे हंदाए वह मेशा संगना माध्यम गिने जानदे एज कंपेरेजन टू हवा अपाती किरन हावा दे विच्चों आउंदी है जोदों हो कांच दे सतानाल टक्रों दी है मतलों ते पहुंच जन दी है ता उहो इस सिद्धे रस्ते दे जान दी बजाए उहो अभी लंब दे वालनों चुक जन दी है देखो इस तो एद्दनों शिफ्ट होगी आपना अभी लंब है आँ एंगल ओफ इंसिदेंस आपतन कोन आहां अपवर्तित कोन इन्हों सी अपवर्तित किरन भी कह सक देया यह अपाती किरन जी में यह कांच दी वीच्च प्रकाश दी किरन जारी है देखो सिद्धी रेखा वीच जारी है लेकिन फेर जो दो विरले मादें बीच आंदी है ता इसने इत्थे सिद्धी रेखा देविच जांदी बजाए अवे फ्रॉम दा नॉर्मल जाने की अभिलांबतों परावाल शिफ्ट होगी है इन्हों आप निर्गाम्मी किरन भी कह सकते हैं ते एजड़ा कोन बने है इन्हों आप निर्गमन कोन जा इस विच एंगल अपाति कोन ते निर्गमन कोन हमेश ब्राब्बन हुन देने उस्तवाद आगया अप वर्तन दे निजम सब्तों इंपोर्टेंट है सनेल जा नियम सनेल दा नियम अप वर्तन दा निजम है जीदे अनुसार जड़ी साइन आई साइन हुन दे लंब बटा कर इस एंगल दा साइन आई बटा साइन आर हमेशा एकस थी रंक रहन दे जिसनु असी अप वर्तन आंक कहन दे या इहें मादे मुते निर्प्र कारद है कि केड़े दो मादेम नेगे हारीक मादेम दा अपना अप वर्तन आंक हुन दे जनके इत्थे कह सकते हैं जैसी एंगल आई नो कटा अधन्या ता आर वी ओसे तरह ही अपने आपनु चेंज कार लेगा क्योंकि जदो सी एस दी रेशो जाने के अनुपात कड़ांगे ता ओं हमेशा एकस थी रंक ही आवेगा अप वर्तन आंक असल दे वीचे कंपेरेजन हुन देगा कि कीड़ा की उस मादेम वी चाल किन्य है ते बटे हवा वीचे प्रकाश दी चाल किन्य है हवा वीचे प्रकाश दी चाल सारा नूपत्या तिन गुना दास दीकात आठ मेटर पर सेकेंड हुन दिये एक इक आई ये दी कोई नहीं है इस अपवर्तन आंक नूँ आपा म्यू देना लिख दियांगे ते इस दे कोई इकाई नहीं है। उस्त वाज से अपवर्तन कार्दियां इक प्रीजम दे विचो दी। प्रीजम एक कांच दे ही वीश है जिस दे दो सतामा तिकोनिया हुं दियाने। तो बाकी जड़े अद्र वाले साइडां वाले सीरें देनों रेक्टैंगलर जाने की आयताकार हुं देनेंगे। तो जदों अइस्तों प्रकाश्टी किरन अपात्ती किरन आंधी है। आँ काच्छ हो गया सारा अंद्र वाला यह हव है। ता आसे आध सर्फेस दे नाल नब्य डिग्री दे जदों कौन बनाने हैं ता आवला बनेंगा इसनों से अवे लंब कमागे। ता एस की रन ने इस तरफ जान दी बजाए। अभी लंब तों परावल चुक गी है क्योंकि विरले तों हवावल। परावल चुक गी है क्योंकि विरले तों संगने मादें विच जा रही है। फेर एस सिद्धी रेखा विच जान दी है। जे में इसने इद्धर निकल जाना सी पर क्योंकि हुने है हवादे विच द्वारा आ रही है। ताहे हुन ए दली सतानाला आपज अभी लंब मारांगे इस तरह होएगा। ताहे अभी लंब तों परावल चुक होगे। इस तरह जाना सी गा। अभी लंब आ सी सुड़ा ते एने इद्धर नो शिफ्ट करता अभी लंब तों परावल इस तरह ही सानु प्रिजम देविचे मिल दी है। उसन अपवर्तन ने जड़ा। एदा साथी जिन्दिये देविच पी बहुत हमाते विखोन नो मिल दागा। जिमें पाणी देविचे रखियां चिजां सानु जादा डूंगिया नजर निया दियां। पर जो दोसी पाणी देविच हाथ पाके देख देख देयां ता सानु पता लगदा कि असल देविचे डूंगा एजड़ी चीज दिया हो। जादा है जिन्नी सानु बारों नजरों दिया। तार्यां दा टिम्टिमोना वी अपवर्तन देखा रणी ही हुन्दा है हीरे दा चमकना। इन्ना निया खास उधार नाने। अपवर्तन लेई पारदर्शी माध्यम चाहिदे हुन्देने। होनसी पढ़ांगी गोलाकार लेंज। लेंज आने वेच अपवर्तन ही हुन्दा है। दो तरा ने लेंज हुन्देने एक है उत्तर लेंज। एक है अप्तर लेंज। जड़ा उडे मंगू उबर मां है ओ उत्तर लेंज। दूसरा अप्तर लेंज है। उत्तर लेंज दे वेच मतलब जड़ा बिचकारों मोट्टा ते साइडां तो पतला होए जदकि अप्तर लेंज दे वेच बिचकारों पतला और साइडां तो मोट्टा होंदे है उसनों असी अप्तर लेंज केन्ने हैंगे एहे दो गोला करस्तावा दे नालके रया हूंदें ए दो गोला करस्तावा ने नहीं राखाया आन्गें दो खोखले, पारदर्शिय गोलां दे पंपाऊा हुंदें, ऑ लेंज हुंदें नेंगे इनदे लेंज राखा आँसी Nurse-Annol इस तरहे होने लेंजनाề C जोड़ीयंदू कुछ प्रिवाश आमा करनीया, मेन ओच प्रकाशी केंदर है, जो लेंज दा केंदर हुन्दा है, उसनों असी ओ ना रिपर्सेंट करदेया, ते उसनों असी प्रकाशी केंदर केंदर आगे, दोना देविछ ही हुन्दै, मुख तुरा, ओ लाइन जिड़ी प मानंतर आ रही है प्रकाश दियां किरना अप वर्तन तो वाद जिस बिंदू ते मिल दिया हन जा मिल दियां प्रतीत हुन दिया हन उसनों सी फोकस बिंदू कमागे उत्तर लेंस दे केस दे वेच क्योंकि उत्तर लेंस जो है वो प्रकाश दियां किरना नो इकठा करदा है ते अब तो लेंस देके इस देवेचे हे प्रकाश ने किन्ना नो खिंडा देंदा है ता इस दा फोकुस बिंदु एड़ा जिस दिशा देवेचे प्रकाश ने किन्ना आ रही है उस तो ओट दिशा देवेचे बनेगा इस दा जी फोकुस जिस दिशा वेचे प्रकाश ने किन परकाशी के इन्दर तो फोकस बिन्दू ता कदी दूरी नोnisse फोकस दूरी कहने यह एने ही दूरी अगर आप अग्गे ले ले ये ता हो एफ बन जन दिये क्योंकि लेंज यक पारडर शीमाद्यम है इस दे विच प्रकाश दिया जो गिन्ना ने विस साइड तो भी आ सकतिय इसलिए इदा फोकस बिरन दोनों तरफ हों दे इस साइर्ट और इस सैड़ते ही इस साइर्ट अप्त लेंस दो ये एक जगा ती नहीं कि सार नहीं घंडा है तान इस नहीं आप सारी लेंस हुआ रखना तरीका ही प्रकाश्णी किन्ना नो इकठ्था कर दें पप्पे देवेची खिंडा के जे पांदेयां ताही सारा प्रकाश्णी किन्ना नो खिंडा दें बाकी टॉपिक अपकाल करांगे थेंक्यू